सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही। जय संतोषी मां दोस्तों, स्वागत है आपका। में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियां, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 13 जुलाई 2024 दिन शनिवार, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि दोपहर तीन बजकर पांच मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। हस्त नामक नक्षत्र शाम सात बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। इसके उपरांत चित्रा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से दस बजकर बावन मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय दोपहर बारह बजकर छह मिनट अपराह्न से बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा कन्या राशि पर संचार करेगा पूरा दिन रात, और आज सूर्य मिथुन राशि पर रहेंगे। अब बात करते हैं Vrishabh Rashifal 13 जुलाई 2024 दिन शनिवार। आप अपने आप को विभिन्न दिशाओं में आकर्षित अनुभव कर सकते हैं और समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या किया जाना चाहिए। यह परेशानी आज और अधिक बढ़ेगी और आपके लिए निर्णय लेना और भी कठिन हो सकता है। यह हो जाएगा, आपको सावधानी से काम लेना होगा क्योंकि आपके निर्णय लेने की क्षमता भावनाओं और अन्य कारणों से प्रभावित हो सकती है। अभी शायद घरेलू मुद्दों से निपटने के लिए आपको एक छोटी सी यात्रा की आवश्यकता भी हो सकती है। मरम्मत और सुधार के लिए आपके ध्यान की जरूरत है। दोस्तों के साथ खाली समय और नेटवर्किंग में शामिल होने का आनंद ले। बातचीत और अच्छा श्रोता बनना अभी महत्वपूर्ण है। आपके लिए आज का दिन भावनात्मक रूप से संतोषजनक होगा। मनोदशा के बदलते रहने की वजह से कोई भी गंभीर निर्णय लेने से बचे। जीवन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण आपको हर स्थिति में सफलता दिलाएगा। याद रखें कि हर दिन अच्छा नहीं हो सकता, किंतु हर एक दिन में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होता है। सकारात्मक बने रहना आपको ऊर्जावान बनाएगा। आज आप अपनी दिनचर्या को बहुत ही अनुशासित तथा व्यवस्थित बनाकर रखें, जिससे आपके कई रुके हुए काम भी पूरे होंगे या गति पकड़ेंगे। घर में शुभ कार्यों की योजना भी बनेगी। आप अपनी ही विचारों में खोए रहेंगे। इस कारण दूसरों की समस्याओं को समझना कठिन होगा। कुछ लोगों से मिल रहे विरोध के कारण समस्या उत्पन्न हो सकती है। इस विरोध का सामना करने की जरूरत है। आप अपने निर्णय पर अडिग रहेंगे। पारिवारिक जीवन और व्यक्तिगत जीवन में संतुलन बनाए रखना होगा। काम से संबंधित प्रशिक्षण पर ध्यान देते रहें।
साथी की बातों के कारण अपनी गलतियों का एहसास होगा। आपसे संबंध सुधरेंगे। बदन दर्द और पैर दर्द से संबंधित तकलीफ भी हो सकती है। दिन के आरंभ में तनाव रहेगा। दोपहर के बाद यह समय अनुकूल होने लगेगा। आर्थिक समस्याएं दूर होंगी, काम बनने लगेंगे। लक्ष्य को पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। किसी पर भी अत्यधिक विश्वास ना करें। आज का दिन आपके लिए बौद्धिक और मानसिक तनाव से छुटकारा दिलाने वाला भी रहेगा। आपको एक के बाद एक खुशखबरी सुनने को मिलती रहेगी। आपको व्यवसाय में मनचाहा लाभ मिलेगा। आज मेहनत तो अधिक करेंगे, लेकिन परिणाम भी उतना ही मिलेगा। विद्यार्थियों को पढ़ाई लिखाई को लेकर सतर्क रहना होगा, क्योंकि इधर-उधर के मामलों में उलझने के कारण आप अपनी पढ़ाई पर फोकस थोड़ा कम करेंगे। आपकी संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी। सुबह तनाव मुक्त समय रहेगा और आय की स्थिति और बेहतर होगी। हर काम में सफलता मिलेगी और समस्याओं को दूर करने का रास्ता भी मिलेगा। नए कार्यों के प्रस्ताव भी मिलेंगे। दिन के अंत में संतान के साथ समय बीतेगा और आय भी होगी, नए संपर्क भी बनेंगे। सावधानी रखें, क्योंकि खर्चों की वजह से आपके लिए आर्थिक समस्या खड़ी हो सकती है। किसी मित्र आदि से मनमुटाव की स्थिति बनने पर शांतिपूर्ण तरीके से व्यवहार करना ज्यादा उचित रहेगा। अगर कोई यात्रा संबंधित कार्यक्रम बन रहा है तो अभी उसे स्थगित रखना ही बेहतर होगा। लव लाइफ की बात करें तो आपका अपने जीवन साथी के साथ लगाव काम के दबाव के चलते कम होता दिखाई दे रहा है, लेकिन आप इसको अर्थपूर्ण बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इस संबंध को लेकर गंभीर हैं तो आपको इस आकर्षण को वापस पाने की कोशिश करनी होगी, नहीं तो अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखें। अगर किसी का आपके लिए अधिक महत्व ही नहीं है तो व्यर्थ के प्रयासों में समय क्यों नष्ट करना। आज चंद्रमा प्रेम के माध्यम से आत्मखोज की यात्रा को प्रोत्साहित करता है। यदि आप अकेले हैं तो इस बात पर विचार करने के लिए समय निकालें कि आप वास्तव में एक साथी में क्या चाहते हैं। यह आत्मनिर्भरता आपको सही दिशा में मार्गदर्शन करेगी। जो लोग रिश्तों में हैं उनके लिए संतुलन महत्वपूर्ण है। अत्यधिक आत्मलीन होने से बचें और इसके बजाय अपने साथी के साथ अपने अंतरंग विचारों और सपनों को साझा करें। यह खुलापन आपके बंधन को और गहरा बना सकता है। शारीरिक निकटता आंतरिक भावना लाएगी, इसलिए स्नेहपूर्ण इशारों से दूर न रहें। व्यक्तिगत विकास के लिए इस अवसर का लाभ उठाएं और प्यार को अधिक पूर्ण और सामंजस्यपूर्ण रिश्ते की ओर ले जाएं। करियर की बात करें तो आपकी संचार क्षमता और सावधानीपूर्वक स्वभाव सामने आएगा, जो आकर्षक वित्तीय संभावनाओं का मार्ग प्रशस्त करेगा। किसी संभावित साझेदारी या बढ़ोतरी की आशा करें जो आपकी आय बढ़ा सकती है। आपके व्यापारिक लेन देन की लय सुसंगत रहेगी और संतोषजनक रिटर्न मिलेगा।
धन के स्वस्थ प्रवाह के साथ खर्चों का प्रबंधन करना कोई समस्या नहीं होगी। हालांकि विभिन्न क्षेत्रों में निवेश आशाजनक प्रतीत होगा। सावधानी से आगे बढ़ें और सोच समझकर विकल्प चुनें। अपने कौशल पर भरोसा रखें और आप वित्तीय मामलों को सहजता से संभाल लेंगे, जिससे आपकी आगे की यात्रा समृद्ध होगी। उत्कृष्टता के लिए प्रयास करना जारी रखें और पुरस्कार स्वाभाविक रूप से आपको मिलेंगे। पत्रकारिता और साहित्य में लगे हुए लोग आज अपने करियर में बड़ी सफलता का आनंद ले सकते हैं और आपको अपनी उपस्थिति के लिए सम्मानित भी किया जा सकता है। आज के दिन शैक्षणिक संस्थाओं और निर्माण के कारोबार में निवेश के लिए उपयुक्त है। सामान्य रूप से आपको पिछले कुछ दिनों के तनाव को पीछे छोड़कर एक शांत दिन का आनंद मिलेगा। पब्लिक डीलिंग करते समय अपनी सीक्रेट किसी के समक्ष भी जाहिर न करें। मीडिया और ऑनलाइन गतिविधियों में ध्यान दें। आज इनसे संबंधित कामों में अच्छा मुनाफा होने की संभावना है। सेहत की बात करें तो आपको यह समझना होगा कि स्वस्थ रहने और युवा दिखने के लिए जंक फूड से दूरी बनानी होगी। आप पिछले कुछ दिनों से सामान्य से भी अधिक जंक फूड का सेवन कर रहे हैं। आपको तुरंत खुद पर नियंत्रण करना होगा। आज ही अपने मेनू से जंक फूड हटा दें और इसके स्थान पर फाइबर युक्त खाना खाएं। आज का उपाय, आज आप भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा करें, शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।